मुझा बच्चो अगले वीडियो में आपके गज्य दोटे बारे में छानकाली प्राप्त कुछें इस वीडियो में हम गज्य दोटे बारे में गीन दोटे बारे में चानकाली प्राप्त करेंगे तो देखिए वीडियो बच्चो सबसे पहले हम एक गीद गाएंगे आपको भी मेरे साथ ये गीद का गाल करना है ठीक हैं? तो सुरू करते हैं गीद एक दो तीन चार आओ चले गीर नार पाँच्छ साद आण सागर तत पर शौम नाद नौ, दस, ग्यार, बार, कच्च चले तो आशा पूरा तेरा, चौद, पंद्र, शोल, बहुचर मा का मुर्गा बोला सत्रा, अथ्रा, उन्निस, बेस, मामा जी की फोटो खीच तो देखा बच्चो आपको भी मजा आया होगा है ना? अब हम अभ्यास दो के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे अभ्यास दो, अंको का अनुलेखन कीजिए बच्चो आपके सामने ये स्क्रीन पर एक से नौ तक की गिंती आएगी आप सबको देखना है कि इसको किस तरह से लिखा जाता है ठीक है? सबसे पहले गुजडाती, उसके बाद हिंदी तो आप देखिए, समझेए और अपनी किताब में लिखिए सबसे पहले एक दो तीन चार पांच छे साथ आट ठीक है? तो इसो देखकर आप अपनी किताब में लिखिए अभ्यास तीन गिंती क्रम से बोलते जाए क्रमा नुशार जोडते जाए और देखिए किसका चित्र बनता है चित्र में मन पसंद रंग भरिये देखिए बच्चो यहां स्क्रीन पर आपको यह चित्र दिया गया है आपको ध्यान से देखना है फिर बारी बारी से क्रमा नुशार आपको वो अंक जोडते जाना है फिर बात में देखेगा कि यह किसका चीतर तयार होता है ठीक है और आपको उसमें अपने मन पसंद का रंग भी भरना है ठीक है तो यह अब्यास भी आपको अपनी किताब में करना है हुआ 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 है अब हम अभ्यास चार के बारे में जानेंगे अभ्यास चार पढ़िये समझे और बोले बच्चों यहाँ पे हमें गिंती अंक और शब्द में दी गई है हम बारी बारी से यहाँ पे बोलेंगे आपको भी मेरे साथ बोलना है ठीक है तो बोलना सुरू करते हैं एक दो तीन चार पाज चार साथ आथ आट नौ दस ग्यारह बारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अथारह पंद्रह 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 सर्क्ट पंद्रह पंद्रह मुल पंद्रह कर दो कर दो